Hello everybody, welcome to Career Study. मेरा नाम लखविंदर कौर है और आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं उसका नेम है Nicknames Of Famous Personalities। अगर हम इंडिया फेमस पर्सनालिटीज़ की बात करें तो उनको कुछ निक नेम्स जो हैं उनके काम की वजह से, उनका जो इतना योगदान रहा है सोसाइटी में, उसकी वजह से कुछ अच्छे निक नेम्स जो हैं वो दिए गए हैं। तो उन्हीं निक नेम्स के ऊपर जो है आपको पेपर में क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। ठीक है, इसमें पार्ट वन और पार्ट टू रहेगा, तो इन दोनों ही पार्ट्स को आप अच्छे से कर लीजिएगा क्योंकि एफकेट में ऑलरेडी यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपका आ चुका है और अपकमिंग एग्जाम में भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो ज़रूर बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मैं सभी को बता दूं कि अगर आपने अभी तक Unacademy पे संदीप सर को फॉलो नहीं किया है तो अगर आप Defence Exams के लिए C D F, C D S, AFCAT या किसी भी डिफेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं तो आप जो है जल्दी से जाके उनका प्रोफाइल जो है फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका प्रोफाइल है जो कि रीजनिंग और बेसिकली मैथ्स करवाते हैं। C D S, AFCAT, C A P F, T A, किसी भी डिफेंस एग्जाम के लिए अगर मैथ्स रीजनिंग आप करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। इसके अलावा इनके एस एस बी के कोर्सेज भी आते हैं, ओ आई टेस्ट की सीरीज चलती है और डेली इनकी जो है क्लास एक फ्री होती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो आपको Unacademy पे जो है देखने को मिलेगी। ठीक है, और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक रीजनिंग या मैथमेटिक्स करना चाहते हैं तो उसके लिए भी इनके फुल कोर्सेज जो हैं वो चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनके फुल कोर्सेज हैं, बैच कोर्सेज हैं, जहाँ पे आपको बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक जो है हर एक चीज़ जो है वो आपको आपके लिए बेनिफिशियल जो है वो रहेगी। तो अगर आपने अभी तक Unacademy को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ऐप को डाउनलोड करके आप इनका referral code Career Study Live जो है वो यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा और ये सारी क्लासेस जो हैं वो आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कि किसी भी एग्ज़ाम के लिए अगर आप प्रैक्टिस सेशंस चाहते हैं, अगर आप एक मॉक टेस्ट सीरीज चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं आपको Unacademy पे। और ऑब्वियसली कि आप जल्दी से जो है सब्सक्रिप्शन ले लीजिए क्योंकि फर्स्ट जुलाई ऑनवर्ड प्राइसेस जो हैं वो इंक्रीज कर जाएंगे। तो बेटर रहेगा आपके लिए यही कि आप जो है Career Study लाइव ऑप्शन जो रेफरल कोड है इसको यूज़ कीजिए और टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो आप पा सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे निक नेम्स में, सबसे पहला नाम आता है सी राजागोपालचारी। तो यहाँ पे चक्रवर्ती जो राजागोपालचारी थे उनका निक नेम जो था वो राजा जी था। तो अगर हम इनके बारे में जानें तो सभी को पता होगा कि सी राजागोपालचारी इंडियन पॉलिटिशियन थे, इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे, लॉयर भी थे, राइटर भी थे, हिस्टोरियंस भी थे और स्टेटमैन थे। तो एक बहुत ही जो कह सकते हैं कि बहुत सारी पर्सनालिटीज़ जो हैं वो इनके साथ जुड़ी हुई हैं। तो इनका जो अगर हम देखें कि पहचान, तो ये last governor general of India थे, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियस है कि संविधान बनने में टाइम लगा और देश में एक डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए जो पुराना सिस्टम था उसी को इंडिपेंडेंस के बाद कुछ समय तक जो है फॉलो किया गया। तो लास्ट जो गवर्नर जनरल अगर हम देखें आफ्टर द इंडिपेंडेंस इंडियन कौन रहे हैं, तो वो हैं राजा गोपालचारी, ठीक है। और ये जो है 1950 में जो 1950 में जब हमारा भारत जो है उसका संविधान तैयार हो गया तब तक जो है ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो है वो रहे हैं। तो राजा गोपालचारी जी का जो निक नेम है वो क्या है, राजा जी, ठीक है, राजा जी के नाम से जो है इन्हें जाना जाता है। नेक्स्ट अगर हम बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी और बहुत ही जिनको हम कह सकते हैं कि जो जो इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी है उनकी बात करें तो नेक्स्ट नाम आता है महात्मा गांधी जी का। तो इनका निक नेम की बात करें तो इनके साथ बहुत सारे निक नेम्स जो हैं वो जुड़े हुए हैं। सबसे पहला है father of nation, Bapu, Mahatma and saint of Sabarmati. तो ये सभी निकनेम्स जो हैं वो महात्मा गांधी जी के नाम से जुड़े हुए हैं। अब एक बार मैं आपको ये भी बीच में बता देती हूँ कि आपका क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में कैसे बनेगा। या तो आपका क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि महात्मा गांधी जी का नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा निकनेम है, या फिर आपका क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि फादर ऑफ नेशन जो है वो नीचे दिए गए किस पर्सनालिटी को कहा जाता है, ठीक है। तो किसी भी तरह से आपको पूछ सकते हैं। तो बेसिकली ये चार नेम हैं, निक नेम्स हैं जो कि महात्मा गांधी जी को दिए गए हैं। तो ये नेम्स जो हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है वो फर्स्ट पर्सन थे जो इनको महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन के नाम से जानते थे। इसके बाद अगर हम बात करें तो पार्लियामेंट जो है, इंडिपेंडेंट इंडिया का जो पार्लियामेंट है, उन्होंने भी रिकॉग्नाइज कर दिया इनको as a father of the nation. और टाइटल जो महात्मा था इनको ये दिया गया रविंद्रनाथ टैगोर की तरफ से। तो ये दोनों ही नेम बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि द फादर ऑफ नेशन जो है इनको सबसे पहले किसने कहा था, तो that personality was Netaji Subhash Chandra Bose, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए इनके बारे में। नेक्स्ट अगर हम बात करें खान अब्दुल गफर खान की, तो अगर इनके निकनेम की बात करें तो इनका नेम था फ्रंटियर गांधी या फिर बादशाह खान, ठीक है। ये दो नेम थे जो कि इनके बहुत ही फेमस थे, फ्रंटियर गांधी और बादशाह खान। तो अगर इनके बारे में हम बात करें तो इनको सरहदी गांधी या फिर फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और ये जो इनका क्लोज एसोसिएट थे आमिर चंद बम्बलवाल, तो उनके द्वारा ये निकनेम जो है ये इन्हें दिया गया था। He was an independent activist थे, इंडिपेंडेंस के एक्टिविस्ट थे और बहुत ही ज़्यादा जो है इन्होंने अपना योगदान दिया इंडिया इंडिया को ब्रिटिश रूल से आज़ाद करवाने के लिए।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है दादा भाई नौरोजी। तो दादा भाई नौरोजी की जो की जी का जो निक नेम है that is a grand old man of India, ठीक है। तो ये है दादा भाई नौरोजी का nick name. Next important personality आता है वाल्मीकि जी। तो इनका निक नेम की बात करें तो आदि कवि है। तो he is known as the Lal Bag and Balashah और he is celebrated as the harbinger poet in Sanskrit literature, ठीक है। और वाल्मीकि अगर देखें तो इन्होंने कंपोज किया है पूरी रामायणा को, ठीक है। अगर हम बात करें रामायण की, ठीक है, इसको कंपोज किया हुआ है with the blessing of Lord Brahma born as Ratnakara, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी अगर हम देखें रामायण के प्रोस्पेक्टिव से तो वाल्मीकि जी का निक नेम जो है that is Adi Kavi. Next important personalities की बात करें तो लाल बहादुर शास्त्री जी। लाल बहादुर शास्त्री जी का जो निक नेम है that is the man of peace. तो शास्त्री जी का ये निकनेम जो है man of peace, that is for he was always prefer the path of peace instead of aggression. मतलब वो एक uh, शांति के पथ पे चलते थे और उसी को प्रेफर करते थे तो एग्रेशन की बजाय, तो इसलिए जो है इनको नाम दिया गया the man of peace. Slogan जो है जय जवान जय किसान, जिसका मीनिंग है hail the soldier hail the farmer, that was given by him. ये भी क्वेश्चन बहुत बार पेपर में बन चुका है कि जय जवान और जय किसान का नारा जो है वो किसके द्वारा दिया गया था, तो that name is the Lal Bahadur Shastri, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, राइट। शास्त्री वॉज पोस्ट्यूमसली, इनको मरने उपरांत जो है वो भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया 1966 में, जो इनका कंट्रीब्यूशन रहा है कंट्री के लिए, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी की अगर बात करें तो सलीम अली। सलीम अली का जो निकनेम था that was the bird man of India. Bird man of India जो सलीम अली थे ये फर्स्ट ऐसे भारतीय थे जिन्होंने बर्ड सर्वे किया था पूरे इंडिया में, ठीक है। और बहुत सारी जो है बर्ड बुक्स लिखी, बहुत सारी बर्ड बुक्स जो है वो फेमस भी हुई, बहुत पॉपुलर हुई, ऑर्निथोलॉजी इन इंडिया, ठीक है। तो एक तरह से अगर देखें तो बर्ड्स का जो सर्वे है इंडिया में फर्स्ट टाइम वो किनके द्वारा किया गया था, सलीम अली। इन इसीलिए इन्हें जो है बर्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट अगर इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी की बात करें तो that personality is the first prime minister of India, that is Jawaharlal Nehru. तो जहाँ जवाहरलाल नेहरू जी को जो है चाचा नेहरू या फिर पंडित जी के नाम से भी जाना जाता था। अब ये भी आपको पता होगा कि चाचा जी इनको क्यों बुलाते थे, क्योंकि इनका चिल्ड्रंस के साथ जो एक इनका बच्चों के साथ लगाव था, ठीक है, ये बहुत ही बच्चों के साथ इनका जो मीट रहता था या फिर हम देखें तो अफेक्शन वो बहुत ही अलग था, तो इसलिए बच्चे जो हैं इन्हें चाचा नेहरू के नाम से बुलाते थे। और it is because of its friendly attribute toward the children that kids fondly called him the Chacha. और इसके अलावा Pandit Nehru due to his roots with the Kashmiri Pandit community से इनके जो है रूट्स जुड़े हुए थे, तो इसी वजह से इन्हें पंडित जी भी बोला जाता था। नेक्स्ट अगर इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी की बात करें तो वो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट भी रहे हैं। तो उनका निकनेम की बात करें तो that nickname is Deshratna Ajatashatru. Gandhi ji called him Ajatashatru. तो गांधी जी के द्वारा इनको अजात शत्रु के नेम जो है वो दिया गया। One who had no enemies, जिनका कोई भी जो है दुश्मन जो है वो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी की बात करें तो that is Raja Ram Mohan Roy. तो निक नेम की बात करें तो Raja morning star of India renaissance और फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस, तो ये सभी नेम्स जो हैं वो राजा राम मोहन रॉय जी को दिए गए। Ram Mohan Roy is known as a maker of modern India and father of Indian Renaissance, ठीक है। तो एक तरह से इनको मेकर कहा जाता है कि मॉडर्न इंडिया की शुरुआत जो है वो राम मोहन रॉय के साथ भी साथ ही हुई। तो इन्होंने बहुत सारी कैंपेन्स की जिस जिसमें इन्होंने सती प्रथा को बेसिकली और कास्ट सिस्टम जो कि हमारे देश में था तो उसको बेसिकली एबोलिश करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए जो है नारा लगाया। And he was given the title Raja by the Akbar to the Mughal emperor, ठीक है। तो इनको राजा का जो सम्मान है वो मुगल एम्परर के जो अकबर थे टू, तो उनके द्वारा जो है वो दिया गया था। दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती जी का जो निकनेम था that was a Martin Luther King of India, ठीक है। इनको Martin Luther King of India के नाम से जाना जाता था। दयानंद सरस्वती जो थे इंडियन फिलोसोफर थे, सोशल लीडर थे, फाउंडर थे आर्य समाज के, ठीक है। और एक तरह से एक रिफॉर्म मूवमेंट जो है वैदिक धर्मा में इनके द्वारा चलाया गया था। इसके अलावा सोशल एक्टिविस्ट थे, ठीक है। तो दयाना दयानंद सरस्वती जी जो है उनकी जो फिलोसफीज हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इंस्पायरिंग है। नेक्स्ट बात करें तो मदर टेरेसा जी की, ठीक है। तो इनका name mother saint of gutters, तो इनको तो कौन नहीं जानता, ठीक है। तो मदर कहा जाता है इनको, और Mother Mary Teresa that is the saint of gutters. Subhash Chandra Bose, Subhash Chandra Bose ji का नेम भी आपने बहुत बार सुना होगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, नेताजी इनका निकनेम था और इसके अलावा इनका निकनेम पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स भी था।
1942 में इनको ये नेताजी का टाइटल मिला जर्मनी में by the Indian soldiers of Azad Hind Fauj. तो उनके द्वारा ये नेताजी इनको टाइटल दिया गया। तो despite a difference in ideology Bose was admired by the father of nation Mahatma Gandhi ji के द्वारा जो है ये इंस्पायर्ड थे। पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स भी uh, जो है उन्हीं के द्वारा इनको ये नेम जो है वो दिया गया। Bose is credited with the very famous slogan give me blood and I shall give you freedom, ठीक है, एज वेल एज जय हिंद। तो ये स्लोगन जो है ये भी इन्हीं के द्वारा दिए गए, जिसको हम बोलते हैं तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो ये सारे स्लोगन जो है वो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा ही लिखे गए हैं। Sardar Vallabh Bhai Patel, again the important personality of India, the strong और the iron man of India, Bismarck of India. तो ये निकनेम है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, इनको भी कौन नहीं जानता है, ठीक है। जो गुजरात में एक बहुत बड़ी जो है मूर्ति बनाई गई है इन्हीं की बनाई गई है सरदार वल्लभ भाई, और ये हमारे फर्स्ट होम मिनिस्टर भी रह चुके हैं इंडिया के। तो बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे देश की एकता और अखंडता में, ठीक है, इनका। तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है Sardar Vallabh Bhai Patel, the strong और iron man of India. Patel persuaded almost every princely state, मतलब हर एक जितनी भी प्रिंसली स्टेट थी, प्रोविंस थे, तो उनको इंडिया में जोड़ने के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है इंडिया को एक बनाने के लिए। His commitment to the national integration is newly independent India country was totally and uncompressive uncompromisingly earning his sobriquet Iron Man of India, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा योगदान जो है वो माना जाता है और इन्हीं के ऊपर जो है सरदार पटेल जो यूनिटी अवार्ड है वो भी दिया जाने लगा है अब। He served as a first deputy prime minister of India, India के फर्स्ट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं और फर्स्ट होम मिनिस्टर भी रहे हैं। नेक्स्ट अगर बात करें पीटी उषा जी की, तो इनका नेम था प्योली एक्सप्रेस, उड़ान परी और गोल्डन गर्ल। तो ये तीनों ही नेम जो है वो पीटी उषा जी को दिए गए। She was nicknamed Payyoli Express, Udan Pari and Golden Gun because her speed on the race track. जो इनकी स्पीड थी रेस ट्रैक के ऊपर, उसकी वजह से इन्हें ये निकनेम जो है वो दिए गए। She was the first Indian sports woman to enter the Olympics final and PT Usha was born on 27 June 1964 in the village named Payyoli near Calicut, Kerala. ठीक है, तो वहाँ पे जो है ये बॉर्न हुई और इन्हें नेम जो है ये दिया गया।
रविंद्रनाथ टैगोर जी की बात करें तो इनका नेम जो था दैट वाज विश्व कवि, कवि गुरु और गुरुदेव, ठीक है। ये तीनों ही निकनेम्स जो हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के थे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी थी, ठीक है। तो इनको भी जो है एक इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट और एक तरह से देखें कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी जो है वो काउंट किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थी, उनके निक नेम्स थे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको रिवाइज करते रहिए, याद कीजिए अच्छे से। और आई होप कि सेशन आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much and have a very nice day.